नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। आज की इस वीडियो में बताएंगे कि आप लोग CSC के माध्यम से अगर ई डिस्ट्रिक्ट आईडी को यूज करते हैं तो ई डिस्ट्रिक्ट आईडी के द्वारा अब आप लोग किस प्रकार से लोगों का जाति प्रमाण पत्र बनाएंगे या फिर आय प्रमाण पत्र बनाएंगे या फिर निवास प्रमाण पत्र बनाएंगे आधार सत्यापन करके, क्योंकि जो है अपडेट आ चुका है। काफ़ी सारे लोगों का comment आया था हमारे वीडियो पे कि इसका फुल वीडियो चाहिए, तो इसीलिए अब यह वीडियो फुल वीडियो आप सभी के लिए रहने वाला है। आप लोग को सबसे पहले अपनी यूपी डिस्ट्रिक्ट वाली आईडी से यूपी डिस्ट्रिक्ट में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन कर लेने के बाद आप सभी का जो डैशबोर्ड इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे वेलकम आपका जो भी नाम है वो आ जाएगा। यहाँ पे CSC केंद्र लिखा रहेगा। कुछ बुद्धिजीवी लोग कहते हैं कि ये जो है CSC से नहीं है, तो यहाँ पर आप सबसे पहले अपनी आंख खोल कर देख लो। यहाँ पे साफ साफ लिखा है CSC केंद्र, हिंदी और इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं और किस प्रकार से आप लोग जो है आधार सत्यापन करके लोगों का जाति प्रमाण पत्र बनाएंगे या फिर आय प्रमाण पत्र बनाएंगे या फिर निवास प्रमाण पत्र बनाएंगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो कि मुझे आय प्रमाण पत्र बनाना है, तो यहाँ पे मैं आय प्रमाण पत्र पर क्लिक करूंगा। इतना क्लिक करते ही आप सभी के सामने इस प्रकार से आय प्रमाण पत्र हेतु आधार ई केवाईसी सत्यापन, यानी कि आधार ई केवाईसी सत्यापन के बिना अब आप ना ही आय प्रमाण पत्र बना पाएंगे और ना ही आप जाति प्रमाण पत्र बना सकते हैं और ना ही आप निवास प्रमाण पत्र बना सकते हैं। पहले क्या होता था, जैसे कि मान लो जो स्कूल के बच्चे थे उनको जब आय जाति है निवास की जरूरत पड़ती थी तब वो लोग अपना आधार कार्ड और फोटो देकर चले जाते थे। हम लोग जब खाली टाइम में अपना उनका काम कर देते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अगर आपको किसी भी व्यक्ति का आय, जाति या फिर निवास, इन तीनों में से कोई एक भी प्रमाण पत्र अगर आपको बनाना है तो उस कैंडिडेट के आधार में नंबर का लिंक होना जरूरी है और वह नंबर उस व्यक्ति के पास मौजूद होना चाहिए ताकि ओटीपी हम लोग लेकर उसका सत्यापन कर पाएँ। तो अब आपको यहाँ पर किस प्रकार से आय प्रमाण पत्र बनाना है या जाति जैसा भी है, प्रोसेस सारा सेम है, तो आप यहाँ पर समझने की कोशिश करना। यहाँ पे आपको कैंडिडेट का जो आधार नंबर है वो डालना है, कैप्चा कोड आपको यहाँ डालना है और यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक करना है और सीधा आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे जो आधार में नंबर लिंक होगा उस नंबर पर एक ओटीपी भेज दिया गया है। अब वो ओटीपी हमें यहाँ पे डालना होगा। तो जो भी हमारा ओटीपी हमारे नंबर पे आया हुआ है वो ओटीपी हम यहाँ पे फिल करेंगे। तो ओटीपी फाइनली हमारे नंबर पे आ चुका है, ओटीपी हम यहाँ पे डाल देंगे और इसके बाद फिर हम यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे ओटीपी डाल के सबमिट करोगे, सबमिट हो करने के बाद आपका जो आधार ऑथेंटिकेशन है वो यहाँ पे प्रोग्रेस होगा। थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लग सकता है, 10 से 15 सेकंड, और ये यूआईडीएआई के सर्वर पे डिपेंड करता है क्योंकि आधार सत्यापन हो रहा है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे जो आपका आधार था वो वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे देखेंगे जो आधार में हिंदी और इंग्लिश में नाम था यहाँ पे ऑटोमेटिक तरीके से आ चुका है।
अब अगर वह व्यक्ति ग्रामीण से है तो ग्रामीण पे सेलेक्ट करेंगे, अगर वह नगर से है तो नगर पे आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए, हम जैसे ग्रामीण एरिया से, हमारा आधार कार्ड ग्रामीण से था तो यहाँ पे ऑटोमेटिक ग्रामीण भी सेलेक्ट हो गया, हमें नगर या ग्रामीण सेलेक्ट करने की आवश्यकता नहीं पड़ी, यानी कि आपके आधार के अनुसार ऑटोमेटिक वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे ये नाम आप जो है एडिट नहीं कर सकते हैं, जैसा आधार कार्ड में है वैसे ही रहेगा। अब यहाँ पे उसके फादर का नाम आपको डालना होगा, उसके माता का नाम आपको यहाँ डालना है, और इसके बाद यहाँ पर आपको जो है उसका मोहल्ला या पोस्ट जो भी वो डालेंगे, मकान नंबर यहाँ डालेंगे, स्टेट आपका पहले से ही सिलेक्टेड रहेगा, सॉरी यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपका पहले से ही सिलेक्टेड रहेगा, तो जिस जोन से डिस्ट्रिक्ट से आपका आईडी अप्रूवल हुआ है उसी डिस्ट्रिक्ट का ही आप जो है आय जाति या निवास बना सकते हैं। यहाँ पे जो है आपको अपना तहसील सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका ग्राम पंचायत हुआ आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। और इसके बाद अगर आपने जो डिटेल ऊपर टाइप किया है, अगर वो आपका स्थायी पता है, परमानेंट एड्रेस है, तो आपको इस पर क्लिक करना है, ऑटोमेटिक आपकी वो डिटेल्स यहाँ पे फिलअप हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे आपको उस कैंडिडेट का एक मोबाइल नंबर डाल देना है, और यहाँ पे जैसे कि हम जो है आय प्रमाण पत्र बना रहे हैं, इनकम सर्टिफिकेट, तो यहाँ पे पूछ रहा है व्यवसाय क्या है, यानी कि जिस व्यक्ति का बना वो व्यवसाय क्या करता है, तो यहाँ पे अगर वो मजदूरी करता है तो मजदूरी लिख देंगे, कृषि का कार्य करता है तो कृषि का कार्य लिख देंगे, ठीक है। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर आप देखेंगे पूछ रहा है कि परिवार में कुल मिलाकर सदस्यों की संख्या कितनी है, तो जितने भी सदस्यों सदस्यों की संख्या है वो आप यहाँ पे टाइप करेंगे या एक भी टाइप करेंगे, एक टाइप करेंगे इस प्रकार से यहाँ पे आप देखेंगे तो फिर आपके सामने ये रिलोड होकर आएगा और वहाँ पर फिर वो उस कैंडिडेट का जो है डिटेल आपसे मांगेगा। जैसे कि अब यहाँ पे देखें हमने एक क्लिक किया तो यहाँ पर ये परिवार के सदस्य का नाम मांगेगा, उसका व्यवसाय, यहाँ पे वार्षिक आय, तो इस प्रकार से जो भी उसकी वार्षिक आय है अगर डालना चाहे डालें, नहीं जीरो कर देंगे, ठीक है। इसके बाद इन इनमें से जो भी आपने ऊपर वहाँ पर डाला था, अगर वो खेतिहर मजदूर है या फिर कृषि का कार्य करता है, तो इनमें से किसी एक में आपको जो है वो पेमेंट डाल देना है। आपको यहाँ पे पेमेंट जो है चालीस से पचास रुपये थी, चालीस से पचास हज़ार रुपये तक ही डालना है, उससे ज़्यादा नहीं डालना है, ताकि आपका कम से कम में जो वो है आय प्रमाण पत्र वो आपका बन सके। और यहाँ पे देखेंगे आपका जो राशन कार्ड नंबर है ऑटोमेटिक ये भी आ चुका है। यहाँ पे देखेंगे आपका जो राशन कार्ड नंबर है यहाँ पे ऑटोमेटिक आ चुका है। नीचे आना है, यहाँ पर आपको फिर दिखाई देगा प्रमाण पत्र बनाने का कारण, तो इस पर क्लिक करोगे, छात्रवृत्ति के लिए है, शिक्षण संस्थान हेतु है या अन्य है, अन्य में क्लिक करके आप आवश्यक कार्य हेतु भी लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे संलग्न शीर्षक है, तो इसमें जो है आपको उस व्यक्ति की एक फ़ोटो अपलोड करनी है। बाकी प्रोसेस सारा पहले जैसा सेम है, जैसे आप पहले अप्लाई करते थे, सारा बाकी प्रोसेस वही सेम टू सेम है। आपको उसका फोटो अपलोड करना है, स्व घोषणा पत्र अपलोड करना है और अन्य पे क्लिक करके उसका आधार कार्ड फोटो कॉपी अपलोड कर देना है। इसके बाद फिर एक कैप्चा कोड यहाँ डालेंगे, दर्ज पे क्लिक करोगे, आपका आपके सामने एक प्रीव्यू पेज आएगा, उसको आप देख लोगे, फिर आप सबमिट करोगे तो आपके CSC वाला C S C payment page पे रिडायरेक्ट करेगा, जहां पे आपको अपनी CSC पासवर्ड डाल के अपने वॉलेट का पिन डालना है, जहां पे सत्रह रुपये कुछ पैसे का आपके CSC आईडी से पेमेंट कटेगा। और फिर उसके बाद वहां पे फॉरवर्ड करेगा ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करोगे तो आपका जो आवेदन है वो सफलतापूर्वक हो जाएगा और आपको स्लिप निकाल के कस्टमर को प्रोवाइड कर देना है। तो इस प्रकार से आप लोग जो है अब आधार सत्यापन के थ्रू लोगों का आय, जाति या निवास, इन तीनों में से कोई भी प्रमाण पत्र बना सकते हैं। बस वहाँ पे बस एक नया एक्स्ट्रा ऑप्शन ऐड किया गया है, वो है ओटीपी वेरिफिकेशन का। बाकी पहले जैसा ही सेम प्रोसेस है, कोई दूसरा इसमें चेंजेस नहीं हुआ है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे से समझ गए हैं। चलिए मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।